सो हेलो एंड नमस्कार। आज हम बात करेंगे itsnotyouitsbiology के चैप्टर नंबर 16 के बारे में और एवोल्यूशन के थ्रू ये समझेंगे कि क्यों दुनिया में हर कोई इंसान इतना नेगेटिव होता है, क्यों हमारा दिमाग सही चीज़ों से ज़्यादा जो चीज़ें सही नहीं हैं उन पर ज़्यादा फोकस करता है। सो, शुरू करते हैं। वैसे 21वीं शताब्दी की बात करें तो जिस दुनिया में हम जी रहे हैं हमारे पूर्वजों के लिए यही स्वर्ग था। जैसे अभी हमारी जनरेशन ने भूखमरी का एक्सपीरियंस नहीं किया, इवन कोरोना में भी ना ही कोई लुटेरे हमारी फैमिली को मारने आए। नलों वाले पानी ने तो औरतों की कितनी सारी एनर्जी बचा दी, क्योंकि इवन आज से 10-20 साल पहले भी पानी के लिए महिलाओं को किलोमीटर्स दूर जाना पड़ता था। मैंने इस वीडियो को दिल्ली में अपलोड किया और आप इतना दूर होने के बाद भी इस वीडियो को आराम से देख पा रहे हो। अलार्म से मैं टाइम पर उठ जाता हूँ, वो अलग बात है कि अलार्म बंद करके ज़्यादा गहरी नींद आती है। सुबह जब मैं उठता हूँ तो मुझे सब कुछ धुंधला धुंधला दिखाई देता है। Then I will be like,
मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।
फिर मैंने इस प्लास्टिक चीज़ को लगाया।
माँ, मुझे सब दिखाई दे रहा है।
आज जो भी चीज़ें हम ब्रेकफास्ट में खाते हैं वो सब दुनिया भर से घूम के हमारे पास आती है। वैक्सीन हमें खतरनाक बीमारी से बचा देती है। इवन जिन छोटी-छोटी बीमारी से हमारे पूर्वज मर जाते थे वो बीमारियाँ 2-4 टेबलेट से ही सही हो जाती है। पर इन सब चीज़ों के बावजूद क्या हम लाइफ में खुश हैं? ना। वाई? क्योंकि आज भी नाश्ते में पोहे बने हैं। ये वीडियो इतना स्लो क्यों है यार? काश मेरे पास एप्पल वाला फ़ोन होता, काश मैं अंबानी का बेटा होता। ह्यूमन ब्रेन चीज़ों को अप्रिशिएट करने के लिए बना ही नहीं है। हमारा दिमाग पहले प्रॉब्लम्स ढूंढेगा, फिर उसका सोल्यूशन देगा और तब तक कंप्लेन करता रहेगा जब तक कि वो प्रॉब्लम सोल्व ना हो जाए। अगर हम किसी प्रॉब्लम को सोल्व कर देते हैं तो हमारे हॉर्मोन्स हमें प्लेजर से सम्मानित करते हैं। देन हम अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को थोड़ा बूस्ट कर देते हैं। पर इतना होते ही इमीडिएटली हमारा दिमाग उस ओल्ड सक्सेस को ग्रांटेड मानकर नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ भागेगा और वही same cycle repeat, problem, solution, pleasure, again and again. Human nature satisfaction, satisfaction के लिए नहीं, प्रोग्रेस के लिए बना है। आपको क्या लगता है साइंस और टेक्नोलॉजी में आज तक हमने जो भी अचीवमेंट्स हासिल की वो ऐसे ही कर ली क्या? अगर आपको ज़िंदगी में कुछ अचीव करना है तो वो सर्वाइविंग से नहीं, स्ट्राइविंग से हासिल होगा। आपके दिमाग के अंदर असंतुष्टि की एक आग होनी चाहिए जो कभी न बुझती हो। सिर्फ एक रीज़न से ही मैं अगली बात सुना रहा हूँ ताकि मैं कंप्लेन कर सकूँ। मैं कभी भी अपने टॉयलेट को अप्रिशिएट नहीं करने वाला। आई डोंट केयर कि इसने मुझे मिडाइवल टाइम के कितने सारे डिसीज़ और बट रोड से बचा दिया। कंप्लेन ये है कि वो कमबख्त खुद से साफ क्यों नहीं होता।
नाउ हम इंसानों के बारे में एक दो हार्ड ट्रूथ्स। फर्स्ट, हम इंसानों का दिमाग उन बातों को ज़्यादा नोटिस करेगा जो नेगेटिव है। फॉर एग्जाम्पल, ऐसा अक्सर होता है कि हमारी कोई तारीफ़ कर दे, कभी कभार कोई ज़्यादा कर देता है तो हम बहुत खुश हो जाते हैं और मुझे नहीं लगता कि वो तारीफ़ एक दो दिन से ज़्यादा हमारे दिमाग में टिकती है। नाउ सिनेरियो चेंज करते हैं। किसी इंसान ने आपकी बुराई कर दी और किसी दिन कुछ जम के कर दी। समटाइम्स आपकी पूरी लाइफ निकल जाती है उन वर्ड्स को भुलाने में। How strange. Second, her civilisation में बहुत सारी चीज़ें ऑलवेज एंड कंटिन्यूसली सही जा रही होती हैं, पर कोई भी उन्हें नोटिस नहीं करता। चलो इस बुक की बात करते हैं जिसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ। पहले लेखक को रिसर्च करके सब कुछ लिखना पड़ा, देन किसी और ने ग्रामर और स्पेलिंग चेक की होगी, फिर इस बुक को छापने के लिए अगेन टाइपराइटर को पूरी बुक फिर से टाइप करनी पड़ी। डिज़ाइन से लेकर प्रिंटिंग, बाइंडिंग, मार्केटिंग सब कुछ परफेक्टली हुआ, तभी ये बुक मेरे पास पहुंची और मैं इसे आपके लिए एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ। इवन ये सब काम जिस स्पीड से और जितने लोगों के कोऑपरेशन से हुआ, ये तो हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। पर आपको क्या लगता है, मैं खुश हूँ इन बातों से? ना, बिल्कुल नहीं। मेरी कंप्लेंट ये है कि लेखक ने इतने टफ वर्ड्स यूज़ क्यों किए जिसको ट्रांसलेट करने में, समझाने में मेरा पूरा वीक चला जाता है। और जब इतनी ज़्यादा मेहनत लग रही है तो लोग सब्सक्राइब क्यों नहीं करते? या काश मेरे पास एप्पल का लैपटॉप होता तो मैं और अच्छे से एडिटिंग कर पाता। दूसरी तरफ, क्या आप में से सब मेरी इस वीडियो से पूरी तरह से खुश हैं? ना जी ना। किसी को लग रहा होगा फेस एक्सप्रेशन अच्छे नहीं है, कोई सोच रहा होगा कि क्या फरसू भाई थोड़ा और सिंपल बना देते, एंड सो ऑन। तो हम सबके दिमाग में ये चलता रहता है कि कुछ ना कुछ तो कमी है। हम लोगों में से रेयर ही कोई ऐसा होगा जो इन चीज़ों को हमेशा अप्रिशिएट करता हो, कर ही नहीं सकता, क्योंकि दुनिया में इतनी ज़्यादा अच्छी चीज़ें हो रही हैं कि दिमाग पर बर्डन सा आ जाता है वो सब कुछ नोटिस करने में। सो, हमारा दिमाग सोचता है कि इतना बर्डन लेने से अच्छा है कि मैं उन चीज़ों पर फोकस करूँ जिसमें कुछ कमी है, और ये हमारे साथ एक्चुअल में होता है, क्योंकि अगर हमारा दिमाग कमियाँ ढूंढने वाला नहीं होता तो हम इतनी एडवांस स्पीसीज नहीं होते जितना हम अभी है। दूसरे एनिमल्स आसपास की दुनिया को देखकर परेशान नहीं होते और ना ही वो ये सोचते हैं कि यार कुछ मज़ा सा नहीं आ रहा लाइफ में, चलो कुछ चेंजेस करते हैं। पर जैसे ही होमो हैबिलिस में दो ऑपोजिट थंब इवॉल्व हुए जिसे वो टूल्स बना सकता था, सब कुछ चेंज हो गया। इन थम्स का हमारी स्पीसीज़ के इवोल्यूशन में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन माना जाता है। इन थम्स से हम छोटे-छोटे टूल्स बना सकते थे जिससे हम आसपास की प्रॉब्लम सोल्व करने लगे, जैसे हंटिंग के लिए, पेड़ों को काटने के लिए। Even day to day life में ऑब्जर्व करना कि थम्स का कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है।
सो, आसपास की प्रॉब्लम सोल्व करते करते हमारा ब्रेन ऐसा हो गया कि हम दुनिया दुनिया में हो रही सारी चीज़ों को टेक्निकल प्रॉब्लम्स की तरह देखने लगे, जिसे अर्जेंटली सोल्व करने की ज़रूरत है। एक टूल यूज़र कंप्लेंट करके ही प्रॉब्लम्स को ढूंढ सकता है। अगर आपके मन में असंतुष्टि है तो प्रॉब्लम्स खुद आपके पास चल के आती हैं, और वही हमारे साथ होने लगा। और ये कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि नेचर में बहुत सारे जानवर सर्दी, अंधेरे और भूख से परेशान होते हैं, पर सिर्फ हम ही थे जिन्होंने फायर, व्हील और एग्रीकल्चर का इन्वेंशन किया, क्योंकि हम टूल यूज़र थे जिनका दिमाग बस प्रॉब्लम सोल्व करने में लगा था। सो, इसका मीन हुआ कि हमारे डीएनए में बिचिंग जीन है। बिच मीन कंप्लेन, मीन कि ऐसा जीन जो हर वक्त शिकायत करता रहता हो, चीज़ों में कमियां ढूंढता हो। दैट मीन्स कि हमारा दिमाग पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव चीज़ों की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होगा। ये जीन हमारी स्पीसीज़ में इसलिए इवोल्व हुआ क्योंकि लाखों सालों से हमारे पूर्वज प्रॉब्लम्स को ढूंढ ढूंढ कर सोल्व करते आ रहे थे, और जिस पूर्वज ने कंप्लेंट नहीं की उसने कोई प्रॉब्लम सोल्व नहीं की। देन उसने क्या किया, उसने बच्चे पैदा किए, सारी प्रॉब्लम्स का बाप। छिपकलियाँ कंप्लेन नहीं करती, गधे भी नहीं करते, पर एक बार ह्यूमन का बच्चा बाहर आ जाए तो सबसे पहले क्या करता है, कंप्लेन, और वो भी चिल्ला के। एक ह्यूमन चाइल्ड भी लाइक, ओ हेलो, मेरे पास माउथ है, कोई दूध तो पिला दो मुझे, मुझे गैस बन रही है, कोई कुछ इलाज तो करो, इस रूम का टेम्परेचर इतना ज़्यादा क्यों है, एसी कौन चलाएगा बे, हम्म, अब मुझे लेटने में मज़ा नहीं आ रहा, चलो मुझे गोदी में लो, अब मुझे दूध मत पिलाओ, ना now I want to sleep. क्या है यार, झूला झुलाने से मर थोड़ी ना जाएगा तू, क्या भगवान कहाँ पैदा कर दिया मुझे, सारे के सारे निकम्मे भरे पड़े हैं। ये विचार सिर्फ एक ह्यूमन के बच्चे में ही आ सकते हैं। गायों के बछड़े, कछुए के बच्चे दुनिया में आते हैं बिना कुछ एक्सपेक्टेशंस के, पर एक ह्यूमन का बच्चा दुनिया में आता है पूरी दुनिया की एक्सपेक्टेशंस लिए, और यहाँ से लेकर पूरी उम्र वो निराश ही रहता है। जिससे भी मिलो सभी कंप्लेंट डिपार्टमेंट के ही लोग होते हैं। कंप्लेंट करने का मीन है एक दूसरे से बॉन्ड बनाना, और ये कितनी मज़ेदार बात है कि दो इंसानों को इससे ज़्यादा कुछ नहीं जोड़ सकता जितना वो तब जुड़ते हैं जब वो एक ही बात को लेके फ्रस्ट्रेशन या खुन्नस निकाल रहे होते हैं। जो आनंद ट्रेन में अनजान लोगों के साथ नेताओं को गालियाँ निकालने में आता है, वो आनंद और आत्मीयता कहीं और कहाँ ही मिलेगी। जब दो चार दोस्त बैठ के किसी की तारीफ़ कर रहे हो तो बातों में एक बोरी सी छा जाती है, और फिर हमें याद आती है संस्कृत की वो लाइंस, निंदा या परम सुखम। जो सुख किसी तीसरे की निंदा करने में मिलता है वो भला किसी और चीज़ में कैसे मिल सकता है। और ऐसा नहीं है कि हम तीसरे पर्सन के बारे में हंड्रेड परसेंट बुराई कहेंगे, नाइन्टी नाइन परसेंट बस एक परसेंट हम छोड़ देते हैं ना ये कहने के लिए अरे यार हमें क्या, या फिर ये कहने के लिए जो भी कहो ये क्वालिटी तो उस इंसान में अच्छी है। इट्स लाइक जैसे हमारा दिमाग हमें ये दिलासा दे रहा हो कि हम इतने भी बुरे नहीं हैं जो हर वक्त बुराई करते रहते हैं।
वैसे अगर किसी के सामने हम ज़्यादा पॉजिटिविटी दिखा भी दे तो दे विल बी लाइक क्यों भाई अखबार नहीं पढ़ते क्या? एक्चुअल में न्यूज़पेपर में जो भी कंटेंट छपता है उसको न्यूज़ की जगह बैड न्यूज़ कहना चाहिए। कल दुनिया भर में इतनी सारी अच्छी चीज़ें हुई, किसी को बच्चा हुआ तो किसी का नया दोस्त बना, किसी ने पैसे कमाए तो किसी की नई गर्लफ्रेंड बनी, पर इनमें से कुछ भी, लिटरली कुछ भी न्यूज़पेपर में नहीं छपेगा। न्यूज़ मीडिया एक ऐसी मशीन है जो दुनिया भर की बुरी से बुरी खबरों को छांट कर हमारे सामने रख देता है, सो दैट हमारे दिमाग की प्रॉब्लम्स ढूंढने की उस अतृप्त इच्छा को हम थोड़ा सेटिस्फाई कर सके। नॉर्मली हम उन संगीतकारों या कवियों से ज़्यादा टच कर पाते हैं जिनकी आवाज़ में एक दर्द होता है, एक तड़प होती है। जो भी हैप्पी आर्ट होती है ना, उसमें एक नीरसपन सा लगता है, बट सैड आर्ट, आहा, सैड आर्ट डीप होती है, soul touching. Depressing movies, tragic novels, sad songs, इनमें एक गहराई होती है जिसे हम ताउम्र भूल नहीं पाते। फॉर एग्जाम्पल गजनी फिल्म, जिसने भी गजनी मूवी देखी है, एक तड़प सबके मन में है कि काश यार, काश बस एक बार कल्पना को ये पता चल जाता कि सचिन ही संजय सिंघानिया है। Happy movies, novels, romantic paintings सब घिसी पिटी लगती हैं, बशर्ते आप नए नए प्यार में ना आए हो। सो आर्ट में इतने गहरे टेस्ट के लिए हमें अपने बिचिंग जीन का थैंकफुल होना चाहिए। You know, बिना बिचिंग जीन के हम कभी भी इस पृथ्वी को जीत नहीं पाते। हम ज़्यादा से ज़्यादा लाखों की संख्या में होते और मे बी हम अभी तक अल्फ़ाबेट का भी इन्वेंशन नहीं कर पाते। सो रॉकेट्स तो बहुत दूर की बात बात होती। हमारे पूर्वजों में से जिन्होंने जिन्होंने भी प्रॉब्लम सॉल्विंग में दिमाग नहीं लगाया, उन्होंने अपने दिमाग का उतना विकास ही नहीं किया। तो ऐसे पूर्वजों के जीन्स बाद वाली जनरेशन्स में उतने पास नहीं हुए जितने उन लोगों के जो अपना पूरा दिन प्रॉब्लम्स को ढूंढने में लगा देते थे। जब हम होमो सेपियंस का सामना होमो निएंडरथाल से हुआ, तब हमारे पास उतनी टेक्नोलॉजी आ चुकी थी कि हम आसपास की प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते थे। हमने एक बार उन मस्कुलर और बड़े दिमाग वाले निएंडरथाल्स की तरफ देखा तो फिर हमें एक और प्रॉब्लम दिखी, सो हमने उनको हमेशा हमेशा के लिए निपटा दिया। सो इस तरह लगातार शिकायत करने वाले जीन्स हमें सेलेक्टेड होते गए। जैसे ही प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच के रिजल्ट्स रिप्रोडक्टिवली भी अच्छे आने लगे, तो हम होमो सेपियंस जो कि बाकी स्पीसीज़ के कंपेयर उतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, स्टिल हमने उन स्पीसीज़ को भी हरा दिया जो हमसे स्ट्रॉन्ग थे। ये एक इंस्पायरिंग बात है कि जेनेटिकली हम सारे इंसान जो आज जिंदा है एक ही बड़े परिवार का हिस्सा है, पर ये बात सही इसलिए है क्योंकि हमने बाकी परिवारों को टाइम टाइम पर निपटा दिया। For example Homo Neanderthal, Homo erectus families को। इनफैक्ट जिस किसी भी स्पीसीज़ में प्रॉब्लम सॉल्विंग रिप्रोडक्टिव एडवांटेज देता हो, उस स्पीसीज़ में ऐसा जीन ही पास होगा जो सिर्फ प्रॉब्लम्स की तरफ ही ध्यान देता हो देगा। नेचर में अगर किसी ऐसे ऑर्गेनिज्म को बनाना हो जो बेस्ट सॉल्यूशन सीकर हो, तो उसको उन चीज़ों के लिए ब्लाइंड बना दो जो उसकी लाइफ में सही जा रही है, तभी तो वो हर चीज़ में खराबी ढूंढेगा। इस हैबिट का नाम है taking things for granted. Mean life में जो भी चीज़ें अच्छी हैं उनके बारे में ये मानना कि ये तो हमेशा से ऐसी है।
एक बार अपनी लाइफ को देखिए, आपकी लग्जरियस लाइफ आपके पूर्वजों से कितनी ज़्यादा अलग है। मॉडर्न वर्ल्ड ने हमारे पूर्वजों के सारे ड्रीम्स पूरे कर दिए, देन नए ड्रीम्स ईजाद किए, फिर उनको भी सेटिस्फाई सेटिस्फाइड किया, फिर भी हम सेटिस्फाइड नहीं हैं, क्योंकि हमारे दिमाग में प्लास्टिसिन युग का बिचिंग जीन है। पास्ट में जब हमारे पूर्वजों को खाने के लिए तरसना पड़ता था, तब वो लोग सोचते थे कि मरने के बाद एक ऐसी जगह जाएंगे जहाँ शराब और दूध की नदियाँ बहती होंगी। और आज के युग में ना शराब की कमी है ना दूध की। इवन कुछ हज़ार साल पहले की भी बात करें तो यूरोपियंस और ऑटोमन मुस्लिम्स को ईस्ट एशिया के मसालों के लिए हज़ारों किलोमीटर का सफ़र करना पड़ता था। उस सफ़र में न जाने कितने लोगों की डेथ हो जाती थी। वो लोग भी ये सोचते थे कि जब जन्नत में जाएंगे तो ये सब मसाले भरपूर मात्रा में मिलेंगे, और आज वही मसाले हर दुकान पे मिल जाते हैं। पता है, पुराने लोगों को इस बात से शिकायत थी कि हम इस गर्मी में इतना पसीना बहाते हैं, जबकि राजशाही लोग आराम से बैठकर काम करते हैं। आज आप में से कितने लोग ऐसे होंगे जिनको काम या पढ़ाई करते करते पसीना आता है? फ्री टाइम में हमारे पास चौबीसों घंटे एंटरटेनमेंट के लाखों साधन हैं, और फिर भी हम कंप्लेन करते हैं क्या यार कुछ भी अच्छा नहीं आ रहा। सच्चाई तो ये है जनाब कि हम हमारे पूर्वजों के स्वर्ग में जी रहे हैं। डू यू रियली थिंक कि हमारा अपना स्वर्ग हमें सेटिस्फाई कर पाएगा? और अगर हम सच में ऐसा सोचते हैं कि हम अपने मन को सेटिस्फाई कर सकते हैं, देन इस दुनिया में हमसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, जो लोग इतने ड्रीम्स लेकर आईएएस बन जाते हैं, उनमें से एक भी आईएएस ऐसा नहीं है जो कम्प्लीटली अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड हो गया हो। सच तो ये है कि अभी हमारी जो उम्र है, इवन दो चार दिन तक भी हम किसी चीज़ के लिए कंटिन्यूस खुश हो पाए तब भी बहुत बड़ी बात है। पता है मॉडर्न डेली लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? कि हमारे पास कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। एक बार इस बारे में सोचो कि हम मिडिल क्लास लोगों की सबसे बड़ी कंप्लेंट क्या है? वही सेम कंप्लेंट जो मध्यकाल के राजाओं की थी, we are bored. That's why हम अपना इतना सारा टाइम एंटरटेनमेंट पर खर्च कर देते हैं, जो एक तरह से दिखावी कन्फ्लिक्ट है, ना कि रियल। हमें ऐसी मूवीज़ ज़्यादा पसंद आती हैं जिसमें ड्रामा हो, सस्पेंस हो, थ्रिलर हो, पर हम ये भूल जाते हैं कि ये सब प्रॉब्लम के ही सिनोनिम्स है, क्योंकि इससे हमारे ब्रेन में स्ट्रेस या टेंशन पैदा होती है और हमारा बिचिंग जीन थोड़ी देर के लिए मस्त हो जाता है। किसान कभी बोर नहीं होते, जो भी लोग भूख से मर रहे हैं वो कभी बोर नहीं होते, और मुझे नहीं लगता कि हमारे दादा परदादा कभी बोर होते होंगे। बोर्डम तब आती है जब हमारे पास चैलेंजेस की कमी हो। सिर्फ प्रॉब्लम सीकिंग ब्रेन ही बोर हो सकता है। आपका घटिया बॉस, ट्रैफिक जाम, शरारती बच्चे, ये आपके रियल प्रॉब्लम्स नहीं है। शिकारी टाइगर्स, भूख से मरते बच्चे, प्लेग या वो आर्मी जिसे हमें मारने के लिए ऑर्डर दिया गया था, वो हमारी रियल प्रॉब्लम्स थे जिसने हमारे ब्रेन को ऐसा बनाया। सो तभी से प्रॉब्लम्स को लेकर हमारा दिमाग पगलाए पड़ा है।
पता है हमारे ब्रेन के साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या है? हम रियल में तो मॉडर्न लाइफ में जी रहे हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी, जहाँ एक सेटिस्फाइड लाइफ जीने में कोई कमी नहीं है, पर हमारा ब्रेन अभी तक ये सोचता है कि हम प्लाइस्टोसीन युग में जी रहे हैं। सो हम दुनिया को आज की निगाह से ना देखकर प्लाइस्टोसीन युग के चश्मे से देखते हैं। दैट्स वाई हम जहाँ भी देखेंगे हमें एक प्रॉब्लम ही दिखेगी जिसे सोल्व करने की ज़रूरत है। हमें लगा ग्रेविटी प्रॉब्लम है, चलो हेलीकॉप्टर बनाते हैं। समुद्र के नीचे क्या चल रहा है मुझे देखना है, पनडुब्बी बनाओ। अरे वो जो चंदा मामा चंदा मामा है उसमें इतने छेद कहाँ है रे बाबू, मिशन चंद्रयान। ये जो फसलें हैं उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं दे रही जितनी मुझे चाहिए। Solution genetically modified crops, GM crops. Actual में मुझे अपनी जीन्स ही पसंद नहीं आ रही, क्या करूँ क्या करूँ, let's start genome project. So complain complain complain, बस यही आता है हमें। हमारे पूर्वजों को बड़े जानवरों के शिकार के लिए एक पूरा ग्रुप ऑर्गेनाइज करना पड़ता था और इस काम में सुबह से शाम हो जाती। और आज सुपर मार्केट में खाने की हज़ारों चीज़ें भरी पड़ी हैं और फिर भी हमें ये शिकायत होती है कि यार आइसक्रीम का अमेरिकन नट्स फ्लेवर क्यों नहीं है। सो don't kid yourself कि एक और इच्छा पूरी करने से हमारी स्पीसीज सेटिस्फाई हो जाएगी। अगर हमें प्रॉब्लम्स नहीं मिलती तो हम खुद बना लेते हैं। आर्कियोलॉजी में इस बात से इस बात के एविडेंस मिलते हैं कि एक दो लाख साल पहले मेकअप और डिओड्रेंट का यूज़ होता था। होमो इरेक्टस को इस बारे में कोई चिंता नहीं थी कि वो अपनी बॉडी स्मेल से बचने के लिए डिओड्रेंट को लगाए। वो बेचारे तो हमसे बचने में बिजी थे। हम डिओड्रेंट यूज़ करने वाले ऐप्स उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम थे। खैर वो तो हमारा समाधान नहीं कर पाए, पर हमने उनका कर दिया। प्रॉब्लम सॉल्विंग में बहुत एनर्जी लगती है। दूसरे प्राइमेट्स अपनी कैलोरीज का सिर्फ आठ परसेंट ही अपने दिमाग पर खर्च करते हैं, जबकि हम बीस से पच्चीस परसेंट, जबकि हमारा दिमाग हमारे बॉडी बॉडी वेट का मात्र दो परसेंट है। अभी एक वर्ड आएगा हाइबरनेशन, जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, पर जिनको नहीं पता उनके लिए थोड़ा बता देता हूँ। बहुत सारे जानवरों को सर्दी में खाना नहीं मिलता, सो एनर्जी बचाने के लिए वो एक गहरी नींद में सो जाते हैं। ये नींद नॉर्मल नींद से अलग होती है, इसे कहते हैं हाइबरनेशन। हाइबरनेशन में उनकी बॉडी बहुत कम एनर्जी यूज़ करती है, तभी वो सर्दियों में ज़िंदा रह पाते हैं। तो एक्चुअल में तो वो सो ही रहे हैं, पर हमें ऐसा लगेगा जैसे वो कोमा में चले गए हो। किसी भी स्पीसीज में चेंजेस या अडेप्टेशंस एक ही समझौते पर होते हैं, वो ये कि एनर्जी के बदले reproductive advantage. Reproductive advantage mean कि वो क्वालिटी आपको अपोजिट सेक्स के मेंबर को इम्प्रेस करने में या बच्चे पैदा करने में हेल्प करेगी। सो इस कॉम्प्रोमाइज़ का सिंपल सा अर्थ यही है कि रिप्रोडक्टिव एडवांटेज लो और एनर्जी दो। फॉर एग्जाम्पल हमिंग बर्ड्स, इस स्पीसीज की फीमेल को इम्प्रेस करने के लिए मेल्स को उनके सामने बहुत स्पीड से उड़ना पड़ता है, साथ में यू टर्न और हेलीकॉप्टर की तरह हवा में एक जगह रहना, ये सब स्टंट हमिंग बर्ड को करने पड़ते हैं। इससे फीमेल्स तो इम्प्रेस हो जाती है, पर इस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी की एनर्जी कॉस्ट इतनी ज़्यादा है कि हमिंग बर्ड को साइज में छोटा होना पड़ा। प्लस वो पूरे दिन हर पाँच दस मिनट में खाते रहते हैं।
और एनर्जी बचाने के लिए जब वो रात में हाइबरनेशन मोड में जाते हैं तो वो कोमा टाइप नहीं लगता, वो ऐसा लगता है कि जैसे वो स्वर्ग सिधार गया हो। सो रिप्रोडक्टिव एडवांस के बदले इतनी सारी एनर्जी कॉस्ट। किसी भी ऑर्गेनिज्म में एक्स्ट्रा क्वालिटी के लिए कॉस्ट और बेनिफिट का एक बैलेंस होता है। जीन्स ब्लाइंडली कोई क्वालिटी इवोल्व करते हैं, पर जब तक उस क्वालिटी की रिप्रोडक्टिव बेनिफिट उसकी कॉस्ट से ज़्यादा है तब तक वो क्वालिटी बढ़ती रहेगी। फॉर एग्जाम्पल, एक मोर के पंख, एक पिकॉक को अपने टेल को मेंटेन करने में बहुत एनर्जी कॉस्ट लगानी पड़ती है। अभी तक उस कॉस्ट से एक पिकॉक को जो सेक्सुअल बेनिफिट्स मिलते हैं वो ज़्यादा है, क्योंकि टेल से फीमेल्स इंप्रेस हो जाती है। तो जब तक टेल के बेनिफिट्स कॉस्ट से ज़्यादा हैं तब तक पिकॉक की टेल बढ़ती रहेगी। इन अदर वर्ड्स, जब तक टेल पिकॉक को डेथ से ज़्यादा सेक्स प्रोवाइड करवाएगी till then it will grow. ये कॉस्ट बेनिफिट हर स्पीसीज की एक्स्ट्रा क्वालिटी पर लागू होगा। जैसे हमारी ब्रेन की प्रॉब्लम्स को ढूँढने और सॉल्यूशन करने की आदत का रिप्रोडक्टिव बेनिफिट कॉस्ट से ज़्यादा रहा है। हमारा ब्रेन प्रिसाइजली उतना ही स्मार्ट है जितने प्लास्टिशन टाइम में रिप्रोडक्टिव बेनिफिट्स मिले। और ये देखना बाकी है कि हमारी ये क्वालिटी आज से हज़ारों साल बाद भी रहेगी या नहीं। और हाँ, ये चीज़ भी इम्पॉसिबल नहीं है कि हमें थोड़ी बहुत स्टूपिड जीन्स भी सेलेक्ट हो सकते हैं, पर तब तक कीप कंप्लेनिंग। रिमेंबर कि हमारे ब्रेन की प्रॉब्लम्स को ढूंढकर उनका सॉल्यूशन करने की आदत की वजह से ही हम हर चीज़ का नेगेटिव साइड ज़्यादा देखते हैं। सो हमारे पास आज जितनी भी अच्छी चीज़ें हैं, इंक्लूडिंग योर फ़ोन जिससे आप मेरी वीडियो देख रहे हो, वो सब इसी आदत की वजह से हैं, क्योंकि हम अच्छी चीज़ों को अप्रिशिएट नहीं करते। और इस बात के लिए हमें अपने बिचिंग जीन वाले ब्रेन का तहे दिल से शुक्रगुजार होना चाहिए। अगले चैप्टर में हम ये बात करेंगे कि हम मोटे क्यों होते हैं। मीन जब हमें हमारे सामने स्वादिष्ट भोजन दिखता है तो हमारे दिमाग में सबसे पहला थॉट ये क्यों आता है कि भाई टूट पड़ो। पर तब तक कीप कंप्लेनिंग, कीप कंप्लेनिंग कि फरसू भाई वीक में दो वीडियोस क्यों नहीं बनाते। वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe. Thank you so much for watching. Stay tune, meet you in the next chapter.